तो भाई देखो, कई बार ऐसा नहीं होता है कि मैच में जो चल रहा है उसे देख के बहुत खुशी हो रही हो या ना हो रही हो, या मैच का जो रिजल्ट आने वाला है उसे सोच के बहुत खुशी हो रही हो या ना हो रही हो, लेकिन कुछ पारियां ऐसी मैच में देखने को मिल जाती हैं जो एकदम यादगार सी बन जाती हैं। अब इसी मैच की बात कर ले तो सेम कहीं ना कहीं खुशी हमें rishabh pant की पारी से मिली, सेम खुशी हमें जडेजा की पारी से मिली, सेम खुशी हमें bumrah की पारी से मिली, और कल के दिन एक पारी से जिससे सबसे ज्यादा खुशी मिली वो थी cheteshwar pujara की। भले ही पुजारा ने अभी पचास रन मारे हैं तो शायद सुनने में बहुत बड़े नहीं लगते हैं, लेकिन भाई जिस तरीके से कमबैक करके वो इंडिया में आए हैं और उसके बाद ये पचास रन की पारी बहुत बड़ी बन जाती है। हम अक्सर पुजारा जब भी पचास या साठ रन मारते हैं तो उनकी पारी को ये कह के इग्नोर कर देते हैं कि भाई बंदे ने पचास रन मारे, पैंसठ रन मारे, पैंतालीस रन मारे, लेकिन उसके पीछे असल में एक जो बहुत बड़ी कहानी होती है वो अक्सर हम इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि अक्सर हम ये कह के चीजों को इग्नोर करने लगते हैं कि भाई बंदे ने देखो पचास रन मारने के लिए दो सौ बॉल ले ली, बंदे ने देखो साठ रन मारने के लिए ढाई सौ बॉल ले ली, लेकिन असल में सच ये है कि अगर वहां पे पुजारा आके दो सौ बॉल नहीं लेते, वहां पे आके ढाई सौ बॉल नहीं लेते, तो जो नीचे आने वाले बैट्समैन हैं उनके लिए मैच और कठिन हो जाता है। क्योंकि इस चीज से मैच में बहुत नहीं फर्क पड़ेगा कि उन्होंने दो सौ या ढाई सौ बॉल ले ली, लेकिन जब वो दो सौ ढाई सौ बॉल अकेले खड़े होकर खेल जाते हैं, वो सारी की सारी बॉल डिफेंस करते हैं, तो असल में वो जो बॉलर्स होते हैं जिनको लगातार बॉलिंग डाल रहे हैं उनको वो मानसिक रूप से तोड़ देते हैं। क्योंकि ढाई सौ बॉल फेंकने के बाद पहले तो बॉल वैसी नहीं रहती है जैसे वो पहली थी, ढाई सौ बॉल फेंकने के बाद बॉलर वैसे नहीं रहते हैं जैसे वो पहले थे। इसीलिए जब बाद में पंत आते हैं, virat kohli आते हैं कह लें, या फिर और नीचे के बैट्समैन आते हैं, तो उनके लिए मैच और आसान हो जाता है। अब वहीं पे सोच लीजिए कि पुजारा दो सौ बॉल पे पचास रन ना मार के जाएं और वहीं पे वो सत्तर बॉल पे चालीस रन मार के जाएं, शायद किसी को यह लग सकता है कि भाई ये पारी तो ज्यादा काम की है, लेकिन ये सच नहीं है। क्योंकि अगर चाहे पंत की बात कर लें या फिर जडेजा की बात कर लें या किसी भी नीचे के बैट्समैन की बात कर लें, इवन बॉलर्स की बात कर लें जो अच्छे खासे रन मार ले रहे हैं, अगर उनकी बैटिंग थोड़ा सा चालीस ओवर और पहले आ जाएगी ना तो उनके लिए खेलना और मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए मैं बहुत ही ज्यादा दिल से चाहता था कि पुजारा कमबैक करें, क्योंकि पुजारा का होना सिर्फ हमें रन देगा या नहीं देगा वो सेकेंडरी चीज है, लेकिन पुजारा का होना बाकी बैट्समैनों के लिए मैच को आसान कर देता है। और फिर से कल जिस तरीके से पुजारा ने पारी खेली है, जिस तरीके का उन्होंने टेम्परामेंट दिखाया, मतलब भाई क्या मजा आ गया। कसम से आप क्रिकेट से हट के कोई भी फील्ड की चीज उठा लो, कोई भी जॉब उठा लो, अगर आपके पास इस लेवल का पेशेंस है ना जो पुजारा के पास है कि भाई बिल्कुल मुंह पे भी अगर बॉल दे रहा है मारो तभी जब एकदम आसान बॉल आए, वरना भाई लीव कर दो, डिफेंस कर दो। अगर आपके पास ये टेम्परामेंट है पुजारा जैसा, अगर आपके पास ये पेशेंस है पुजारा जैसा, तो आप हर फील्ड में सक्सेसफुल हो जाओगे। बहुत लोग मुझसे comment में पूछते हैं या फिर इंस्टा पे डी एम करके पूछते हैं कि भाई वीडियो में व्यूज नहीं आ रहे हैं क्या करें, चैनल ज्यादा ग्रो नहीं हो रहा है क्या करें। तो भाई मुझसे नहीं पूछो, pujara से सीखो कि भाई दो ही चीज करनी है, पहला तो भाई पेशेंस रखो और दूसरा भाई कंसिस्टेंसी रखो, और बाकी कुछ मत सोचो, बाकी जो भी होगा देखा जाएगा। तुम्हारे हाथ में क्या है कि तुम्हें भाई वीडियो डालते रहना है। सेम pujara के हाथ में क्या है कि भाई बॉल निकालते रहो, बॉल निकलेगी तो रन तो अपने आप आएंगे। तो और यहाँ पे ज्ञान नहीं पेलते, उम्मीद यही करते हैं कि pujara ने जो ये पचास रन बनाए हैं कल के दिन वो अपनी पारी को और आगे लेके जाएं और हो सके तो इस पचासे को शतक में जरूर कन्वर्ट करें। अब भैया जब इतनी खुशी की बात कर ली है तो दुख की बात भी कर ही लेते हैं, और जब भी दुख की बात आती है तो भैया एक ही चीज माइंड में आती है कि कोहली फिर से कल आउट हो गए। मतलब चलो माना कि हम इस पारी में यही उम्मीद कर रहे थे कि भैया pujara फॉर्म में वापस आए, virat kohli फॉर्म में वापस आए, pujara तो आ भी गए, लेकिन पता नहीं virat kohli क्यों नहीं आ रहे हैं। और सच में भाई अगर आप लाइव देख रहे होगे virat kohli को बैटिंग करते हुए तो जिस तरीके से आके बंदा बैटिंग करता है लगता ही नहीं बंदा आउट ऑफ फॉर्म में है। मतलब बंदे ने आते ही जो सेक्सी सेक्सी चौके मारे हैं, इतने कॉन्फिडेंस के साथ मारे हैं, बिल्कुल देख के लग ही नहीं रहा था कि उनकी बैटिंग को लेकर कोई चीज ऊपर नीचे चल रही है। लेकिन साली जो किस्मत है ना, जो ये वक्त है ना, अगर ये साथ ना हो तो साला हर चीज खराब होती है। क्योंकि चाहे आप इस मैच में कोहली के विकेट्स भी देख लें तो वो विकेट्स ही अपने आप ये कह रहे हैं कि भाई किस्मत तो कोहली तुम्हारे साथ नहीं है। इवन कल की इनिंग में भी जब virat kohli का निक लगा तो कीपर से छूट गया, लेकिन भैया फंस गया जाके रूट के हाथ में, वो भी तुक्के से। और वहीं पे आप बाकियों की पारी देखिए तो सबके में दो तीन चांस बने थे, लेकिन भैया किस्मत साथ थी जो कोहली के साथ नहीं है। तो भैया जो मैं हर वीडियो में कह रहा हूं फिर से आज वही कहूंगा, क्योंकि इसके अलावा कुछ कहने को बचा ही नहीं है। अब अपने मन को भी तो सेटिस्फाई करना ही है ना, तो मैं फिर से यही कहूंगा कि एक बार जब कोहली की वो अवेटेड सेंचुरी आएगी तो लगता है किस्मत, वक्त, फॉर्म सब कुछ उसी समय साथ आएगा। मतलब अगर आपने कल के दिन की आखिरी बॉल भी देखी होगी तो उसमें पंत का निक लग के कीपर के हाथ में जाके गिर गया था, लेकिन यही किस्मत भैया virat kohli के साथ नहीं है। चलो वैसे जो भी है, लेकिन एक खुशखबरी ये जरूर आ रही है कि rohitsharma पूरे तरीके से कोविड से रिकवर हो चुके हैं और उन्होंने प्रैक्टिस शुरू कर दी है। और अब एक बार टी ट्वेंटी शुरू होता है और उसमें एक बार virat kohli और rohitsharma जब साथ में खेलते हुए देखने को मिलेंगे तब लगता है भैया कुछ अलग हो जाए। वैसे एंडरसन ने तो इस टेस्ट को लेकर यह बयान दे दिया है कि कुछ भी हो जाए इंडिया ये मैच नहीं जीतेगी, तो भैया अब तो देखो जीतना ही जीतना है। और कसम से बता रहा हूं, अगर बारिश नहीं हुई ना तो भाई फिर इंडिया को जीतने से कोई नहीं रोक पाएगा। बाकी पाकिस्तान में तो अलग ही चुल मच रखी है। वहां बैठे मोहम्मद आसिफ ने यह बयान दे दिया कि भैया पंत ने जो सेंचुरी मारी है ये तो तुक्का है, जडेजा ने जो सेंचुरी मारी है ये तो तुक्का है। आसिफ कह रहे हैं कि पंत का तो देखो एक ही हाथ चलता है, ये तो इंग्लैंड के बॉलर्स है जिन्होंने इतनी गलती करी, उन्होंने बे टाइम पे लीच को लगा दिया, वरना उनसे शतक पड़ने नहीं वाला था पंत और जडेजा से। और सबसे कमाल की बात यह है कि बोल भी कौन रहा है, मोहम्मद आसिफ, जो भैया फिक्सिंग के कारण क्रिकेट से ही निकाल दिए गए थे। ऐसे ही मौके पे मुझे वो राजकुमार का डायलॉग याद आ रहा है कि जिनके घर शीशे के होते हैं वो दूसरों के घर में पत्थर नहीं फेंका करते। एक तो ये इंडिया पाकिस्तान की सीरीज नहीं होती जिस वजह से बहुत कुछ मिस हो जाता है, वरना साला मुझे मन होता है देखने का इंडिया और पाकिस्तान का टेस्ट मैच, कसम से मजा आ जाता।
तब इनको बताते भैया कि किसका हाथ सही चल रहा है, किसका पैर सही चल रहा है। बाकी भैया जो भी हो बाद में देखा जाएगा, पहले तो यही उम्मीद करते हैं कि इंडिया कुछ भी करके ये मैच जीते, सीरीज जीते और चैंपियनशिप की पॉइंट्स टेबल में ऊपर जाए। दो दिन बचे और भैया इस दो दिन में बारिश वाला नाटक हमको बिल्कुल नहीं चाहिए। बाकी अब जल्दी से देख लेते हैं कि कौन है आज के क्रिकेट स्टार जिन्होंने भेजा है अपना सवाल हमारे Instagram के द्वार। तो उनका नाम है जिग्नेश धरांगी, जो पूछते हैं जसप्रीत bumrah क्यों तीन ही बॉलर का यूज कर रहे हैं। तो भाई देखो, इस पे मैं तो यही कहना चाहूंगा कि जो भी फिलहाल के लिए करा है अच्छा ही करा है, मुझे तो कोई शिकायत नहीं लगी है। जसप्रीत bumrah की कप्तानी जैसी भी रही है अच्छी खासी रही है, और जिस तरीके से खासकर bumrah का पहला मैच था उस हिसाब से तो बंदे ने एक नंबर की कप्तानी करी भाई, मुझे तो कोई शिकायत नहीं है। बाकी जो भी है यार चलता है यार, लेकिन ये नहीं चलेगा अगर तुमने अभी तक हमारे इंस्टा पेज CricBaazi With Joshi पे जाके फॉलो नहीं करा। भैया वेट कर रहे होते हैं तुम लोग का, कोई भी मन में सवाल हो, कुछ भी कहना है, कुछ भी दिल में जाके भैया सवाल भेजो, आने वाली वीडियो में तुम्हारे नाम को शाउट आउट फीचर करेंगे भाई। सिंपल सा एम है कि जो भी मेरा व्यूअर है, जो भी मेरी वीडियो देखता है भैया हर बंदे का नाम मेरी वीडियो में आना ही आना चाहिए। तो बिल्कुल ही वेट ना करें, अभी जाएं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है हमारे इंस्टा पेज का, जाके वहां पे क्लिक करें और फॉलो करें। कोई मन में सवाल हो डी एम करें। इसके अलावा अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक जरूर दें, और क्या लगता है pujara आज के दिन सेंचुरी मारेंगे या नहीं मारेंगे comment में जरूर बताएं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो भाई जो भी ये वीडियो देख रहा है, लगभग बीस से पच्चीस हजार लोग वीडियो देखते हैं, जिसमें से पंद्रह से बीस हजार लोगों ने सब्सक्राइब नहीं करा होगा। तो जो भी ये वीडियो देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम जो अट्ठाईस उनतीस हजार दूर हैं अभी हंड्रेड के से, वो हम जल्द से जल्द पूरा कर सकें। तो प्लीज सपोर्ट करने के चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।